बीजेपी के फाइर ब्रेंड सांसद वरुन गांधी इंदिनों अपनी ही सरकार पर हमलावर है। रसल आगामी 13 जून को गोरकपुर के छात्र इंद्रेश उर्फ गुड्डु मौर्या का RRB NTPC का एक्जाम होना है। परिक्षा केंद्र पूरे महराष्ट रखा गया है। ऐसे में इंद्रेश ने इतनी दूर परिक्षा केंद्र बनाए जाने पर सवाल उठाए थे। उसने ट्वेटर पर लिखा कि मेरा घर गोरकपुर है, मैंने चंडिगर से RRB NTPC फॉर्म भरा था। मेरा सेंटर पूरे महराष्ट भेजा गया। कनफर्म टिकेट नहीं मिल रहा है और इतनी दूर भेज दिया गया है। इस ट्वेट को इंद्रेश ने रेल मंत्री अशनी वैशनव और सांसद वरुन गांधी को टैक किया था। इंद्रेश की परिशानी का बीजेपी सांसद वरुन गांधी ने संग्यान लिया। उन्होंने रिप्लाई करते हुए ट्वेट पर लिखा कि आप अपना पूरा प मेरा आरारवी एंटी पीसी एक्जाम सेंटर मेरे घर घोरफुर से बहुत दूर पूरे महाराष्ट में चला गया था। जिसके लिए मैं वहां जाने में असमर्थ था। और इसके लिए मैंने वरुर गांधी जी से मदद की गुहार लगाई थी। उनके द्वारा मेरे संप पूर यात्रा का परबंद करा लिया गया है। जिसके लिए मैं माननी वरुर गांधी जी को बहुत बहुत धन्यमाद देना चाहता हूं और मेरे परिवार की तरफ से उनको बहुत बहुत धन्यमाद है। अपनों को साकार करेंगे। मेरी तरफ से धेरो शुप कामना है। बड़ा सवाल ये है गे शात्र की मदद के लिए तो वरुर गांधी सामने आ गये। लेकिन देश में ऐसे लाखो करोडों शात्र मौजूद हैं जिनकी मदद के लिए कोई आगे नहीं आता।